नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, Delhi police constable परीक्षा 3 दिसंबर nd shift का जो एग्ज़ाम है वो आप सभी का समाप्त हो चुका है। जितने भी क्वेश्चन हमारे पास जीके, जीएस, करंट अफेयर और कंप्यूटर से आए हैं, सभी क्वेश्चन अपने डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सभी क्वेश्चन 100% सही होंगे दोस्तों, और वीडियो को लाइक और शेयर आप कर दीजिए कीजिए। और साथ में दोस्तों, Delhi police के जो आपका 3 दिसंबर को इसके बाद थर्ड शिफ्ट और शाम को मैं आपके लिए ऑल शिफ्ट का कंप्लीट एक्यूरेट एनालाइज भी लेके आऊँगा, इसलिए फटाफट से आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन जो बेल होता है उसको ऑन करके ऑल पे सिलेक्ट करो, जिससे कि सभी एनालाइज सबसे पहले आप देख सकें। और साथ में दोस्तों, अगर आप सी एच एस एल की तैयारी कर रहे हैं तो अनअकैडमी फ्री में आपके लिए मेगा सी एच एस एल का मॉक टेस्ट लेकर आया है, जो कि आज 3 दिसंबर को आप 8 पी एम को जो है ना अनअकैडमी पे इनरोल कर सकते हैं फ्री में। इसके लिए दोस्तों आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और मेरा जो कोड है ना ई एस पी टेन, ये मेरा कोड आपको यूज़ करना है। जैसे ही आप ये कोड लगाओगे आप इसको फ्री में इनरोल कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। और इसका अगले दिन दिसंबर 4 को इंडिया के टॉप एजुकेटर के द्वारा एनालाइज भी करवाया जाएगा इस मॉक टेस्ट का। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल फ्री में है, ट्राई जरूर करना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, सीधा क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं अपने। आज आपके nd shift में एक राज्यसभा से क्वेश्चन पूछा गया कि हाल ही में जो राज्यसभा के उपसभापति जो है ना, ये कौन चुने गए हैं। तो दोस्तों, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा गया है। हरिवंश नारायण सिंह है राज्यसभा के उपसभापति चुने गए हैं, वे दूसरी बार इस पद के लिए चुने गए हैं। और सभापति कौन है? वेंकैया नायडू जी हैं। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष का होता है। और दोस्तों, एक क्वेश्चन आज पूछा था कि सिकंदर के सेनापति का क्या नाम था। दोस्तों, सिकंदर के सेनापति का नाम पूछा गया तो सिकंदर का सेनापति का नाम था सेल्यूकस निकेटर। ठीक है दोस्तों, और याद रखिए सिकंदर या फिर इसे बोलते हैं अलेक्जेंडर द ग्रेट, मकदूनिया का ग्रीक प्रशासक था ये। वह अलेक्जेंडर तृतीय तथा अलेक्जेंडर मेसेडोनियम, मेसोडोनियन नाम से भी जाना जाता था। इसका एक और नाम क्या था? मेसोडोनियन। ठीक है दोस्तों, और एक क्वेश्चन पूछा था कि केंद्र और राज्य के संबंध में जो है ना एक प्रश्न आपसे पूछा गया था। अब देखिए कंप्लीट क्वेश्चन और ऑप्शन नहीं है हमारे पास, पर फिर भी देखिए जो संविधान का भाग जो है ना 11, इसमें अनुच्छेद 245 से 255 तक केंद्र राज्य विधायी संबंधी की चर्चा की गई है इसके अंदर। और अनुच्छेद 256 से 263 के अंदर जो है ना, इसमें दोस्तों इसका संबंध केंद्र और राज्यों के बीच प्रशासनिक संबंधों के आदान प्रदान से होता है। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया कि दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था। दिलवाड़ा के जैन मंदिर का जो निर्माण है ये वास्तुपाल और तेजपाल ने करवाया था। इसका निर्माण काल हुआ था ग्यारहवीं सत-, ग्यारहवीं से तेरहवीं शताब्दी में।
नेक्स्ट, उससे पहले दोस्तों एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, दिलवाड़ा जैन मंदिर राजस्थान राज्य के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित है। दिलवाड़ा मंदिर वस्तुतः पांच मंदिरों का एक समूह है। राज्य राजस्थान जिला और सिरोही जिले में ये स्थित है। नेक्स्ट जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया वो पुस्तक से पूछा गया और लगातार पुस्तक से क्वेश्चन आ रहे हैं। One arrange murder, one arrange जो मर्डर है इस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया? दोस्तों यह चेतन भगत का नौवां उपन्यास और कुल मिलाकर ग्यारहवीं पुस्तक है। इस पुस्तक में एक अरेंज मैरिज की पृष्ठभूमि में मर्डर मिस्ट्री का चित्रण किया गया है। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया वो बजट से पूछा गया और बजट 2020 ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे Delhi police हर शिफ्ट में दो से चार क्वेश्चन पूछ रहा है, तो इस चीज़ को आप जरूर ध्यान देना। बजट 2020 के अनुसार पाँच लोगों के परिवार के लिए शाकाहारी थाली का मूल्य क्या है? दोस्तों पाँच सदस्यों वाले एक औसत परिवार जिसमें प्रति व्यक्ति रोज रोजाना न्यूनतम जो है वो दो पौष्टिक थालियों से भोजन करने हेतु प्रतिवर्ष औसतन दस हज़ार आठ सौ सतासी रुपये का लाभ हुआ, जबकि मांसाहारी भोजन वाली थाली के लिए प्रत्येक परिवार को प्रतिवर्ष औसतन ग्यारह हज़ार सात सौ सतासी रुपये का लाभ हुआ है। तो यहाँ पे शाकाहारी का हो जाएगा दस हज़ार आठ सौ सतासी और मांसाहारी का हो जाएगा ग्यारह हज़ार सात सौ सतासी। नेक्स्ट आपसे पूछा गया क्वेश्चन कि सांची का स्तूप कहाँ पे स्थित है? दोस्तों सांची का जो स्तूप है ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से लगभग बावन किलोमीटर दूर में स्थित है। सांची स्तूप का संबंध बौद्ध धर्म से है। सांची में असंख्य बौद्ध संरचनाएं हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन करने से पहले ध्यान रखिए कि सांची के स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था और दो सौ रुपये के नोट के पीछे जो है ना वो सांची के स्तूप का फोटो भी है। जो नया दो सौ रुपये का नोट है इसके पीछे क्या है? सांची स्तूप का फोटो। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि भीतर गांव मंदिर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे भीतर गांव मंदिर की, यह मंदिर उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले में स्थित है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया कि हीट को नापने के लिए किस मीटर का प्रयोग किया जाता है? यहाँ पे नाप नहीं होगा, माप होगा, क्योंकि हीट को जो है ना मापने के लिए अपने कैलोरी मीटर का यूज करते हैं। एक पूछा गया कि एम एस वर्ड में कितनी रो होती हैं। एम एस वर्ड से ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है आपके। एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल से बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं। A word table can contain as many as sixty three columns but the number of row is unlimited, यानी कि जो एम एस वर्ड में रो की संख्या है वो अनलिमिटेड होती है।
एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि तीसरे highest wicket taker test matches में कौन है? ऑप्शन थे कपिल देव, अनिल कुंबले, शेन वॉर्न या फिर ग्लेन मैकग्रा। दोस्तों अनिल कुंबले करेक्ट आंसर था। अनिल कुंबले जिनके नाम 619 टेस्ट में विकेट हैं, ये तीसरे हाईएस्ट विकेट टेकर हैं। सबसे ज़्यादा मुथैया मुरलीधरन के पास है 800 विकेट और उसके बाद है ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न, इनके पास इनके नाम है 708 विकेट। एक क्वेश्चन आया था, आज तक इनमें से कोई भी लोकसभा का स्पीकर नहीं बना है, ये ऑप्शन पर आधारित आपका एक क्वेश्चन था। नेक्स्ट आपसे तराइन के युद्ध से संबंधित एक प्रश्न पूछ लिया गया। दोस्तों तराइन का जो प्रथम युद्ध है जिसको जो है ना ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लड़ा गया था और ये किनके बीच हुआ था? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, जिसमें चौहान की विजय हुई थी। तराइन का द्वितीय युद्ध समय ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में इसके अगले साल ही हुआ था और ये भी मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था, जिसमें मोहम्मद गोरी ने छल से विजय हासिल कर ली थी। तराइन का तृतीय जो युद्ध हुआ था ये 1215 ईस्वी में इल्तुतमिश ने तराइन के तीसरे युद्ध में यलदोज कुबाचा को पराजित कर सिंधु नदी में डुबोकर मार डाला। यह युद्ध निर्णायक हुआ था जिसमें इल्तुतमिश की विजय हुई थी और उसका दिल्ली की गद्दी पर अधिकार मजबूत हो गया। तरावड़ी या तराइन को आजमाबाद भी कहते हैं। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया होगा इनमें से। दोस्तों अब अपने फर्स्ट शिफ्ट के कुछ क्वेश्चन करेंगे, जो कि फर्स्ट शिफ्ट में कुछ क्वेश्चन बाकी रह गए थे, तो उसमें देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन। कन्नौज का युद्ध कब लड़ा गया था? दोस्तों कन्नौज का युद्ध जो है ना ये मई 1540 में शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में लड़ा गया था और इसे बिलग्राम का युद्ध भी कहा जाता है। ये सभी फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन करवा रहा हूँ, कुछ क्वेश्चन बाकी रह गए थे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था फर्स्ट शिफ्ट में कि एम एस एक्सेल में एंटर बटन दबाने पर क्या होता है। देखिए जब भी हम एम एस एक्सेल में एंटर बटन दबाएंगे, कर्सर जो है वो नीचे वाली पंक्ति की सेल की तरफ क्या करेगा, मूव करता है। एक क्वेश्चन था एम एस वर्ड में पूरा जो पैराग्राफ है उसको सेलेक्ट करने के लिए क्या करते हैं। अगर एम एस वर्ड में हमें पूरा पैराग्राफ को सेलेक्ट करना है तो दोस्तों हम क्या करेंगे, माउस से डबल लेफ्ट क्लिक करेंगे, डबल लेफ्ट की तरफ क्लिक करेंगे। एक क्वेश्चन था कि संविधान का भाग नंबर पंद्रह वो किससे संबंधित है। संविधान का जो भाग नंबर पंद्रह है ये निर्वाचन से संबंधित है और ये किसमें है, अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस ए के बीच में। एक क्वेश्चन पूछा गया कि गोल गुंबद किस राज्य में है। गोल गुंबद की बात करते हैं तो ये आपका बीजापुर कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था कि जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात किस राज्य का है, हरियाणा का है 879। सबसे अधिक पूछ ले तो 1084 के साथ केरल टॉप पर है। एक क्वेश्चन आया था कि अमल का पीएच मान बताओ। अब ऑप्शन के हिसाब से ये क्वेश्चन करना था। देखिए सात से कम जो है वो अमल होता है और सात से अधिक जो है वो क्षार होता है, तो इसके हिसाब से आपको करना था ये क्वेश्चन। एक आपसे एमएसपी का क्वेश्चन पूछा गया और लगातार मैं कह रहा हूं जिनका एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है, एमएसपी से क्वेश्चन डेफिनेटली आएंगे आपके एग्जाम में। एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य जिसको बोलते हैं, ये कौन तय करता है, तो इसको तय करता है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। एक क्वेश्चन पूछा गया आपसे, preamble of the रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अनुसार आरबीआई के कितने डिप्टी गवर्नर हो सकते हैं? इस प्रकार से क्वेश्चन था। टोटल चार डिप्टी गवर्नर हो सकते हैं आरबीआई के। एक क्वेश्चन आया कि प्रशासनिक न्यायाधिकरण किस अनुच्छेद में होता है? प्रशासनिक न्यायाधिकरण की बात करें तो ये दोस्तों आर्टिकल 323 ए में होता है। एक क्वेश्चन पूछा था आपसे, इमर्जिंग ग्रीन बॉन्ड मार्केट में भारत की रैंक आपसे पूछ ली गई इस बार। इमर्जिंग ग्रीन बॉन्ड मार्केट में भारत की रैंक दो है। एक क्वेश्चन पूछा था, समुद्र में किसी देश का अधिकार क्षेत्र कितनी दूरी तक होता है? ये क्वेश्चन में थोड़ा मेरे को डाउट है। ऑप्शन में अगर पंद्रह समुद्री मील था तो ये आपका आंसर हो सकता है इसमें। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया, जल चक्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो वेरी सिंपल इजी क्वेश्चन है ये। जल चक्र को अपने हाइड्रोलॉजिक साइकिल के नाम से भी जानते हैं। एक क्वेश्चन पूछा था, कांडला पोर्ट का नाम दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट है। तुलसीदास बोरकर किस वाद्य यंत्र के वादक हैं? तो ये हारमोनियम के वाद्य यंत्र के वादक हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में मैं नहीं करवा पाया था, तो हमने कर लिए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में अपने सेकंड शिफ्ट और फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन किए हैं, और अगर आपको सेकंड शिफ्ट के और भी क्वेश्चन याद है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों इसके बाद मैं आपको ऑल शिफ्ट का एनालाइज सबसे पहले करवाऊंगा, उससे पहले आप वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, और अपने मिलते हैं ऑल शिफ्ट के साथ।